नमस्कार, आज बात करेंगे राज कुंद्रा की। राज कुंद्रा के pornography केस में कल बुधवार को मुंबई के Crime Branch की प्रॉपर्टी सेल ने chargesheet दाखिल कर दी कोर्ट में। chargesheet दाखिल कर दी, चौदह सौ संतानवे पेज की ये chargesheet है जिसमें मुख्य आरोपी बनाया गया है राज कुंद्रा को। राज कुंद्रा पे ये आरोप है कि वो स्ट्रगलिंग एक्टर एक्ट्रेसेस को बॉलीवुड में काम दिलाने का झांसा देकर उनसे पॉर्न फिल्में बनवाते थे और फिर एक हॉट शॉट उनकी एप्लीकेशन थी हॉट शॉट, उस एप्लीकेशन के माध्यम से लंदन से वो इसको अपलोड करवाते थे, इसको स्ट्रीम करते थे। तो राज कुंद्रा पे ये आरोप है। इसका खुलासा कैसे हुआ? इसका पिछले साल यानी 2020 के फरवरी में मुंबई के Crime Branch की प्रॉपर्टी सेल को कोई टिप लगी कि मलाड में किसी बंगलों में पॉर्न फिल्म की शूटिंग हो रही है। वहाँ पे पुलिस ने रेड किया तो वहाँ पे युवक और युवतियाँ नग्न अवस्था में पाए गए और उनको कैमरा से रिकॉर्ड करते हुए लोग पाए गए। इसी मामले में गहना वशिष्ठ की गिरफ्तारी हुई थी, जो बाद में उनको जमानत पे आज़ाद कर दिया गया। इस केस में नौ लोग पहले से ही आरोपी हैं और सीबीआई ने अब जो ये chargesheet दायर की है वो supplementary chargesheet है। तो supplementary chargesheet में चार लोगों को सीबीआई ने आरोपी बनाया है। इसमें है राज कुंद्रा और इनकी ये जो कंपनी है Viaan Enterprises, इसके जो IT head हैं Ryan Thorpe, उनको पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है, उनको भी आरोपी बनाया है। इसके अलावा राज कुंद्रा के brother in law Pradeep Bakshi जो लंदन से ऑपरेट कर रहे थे, उनको भी आरोपी बनाया गया है। इसके अलावा Yash Thakur नाम का एक व्यक्ति है, इसे पुलिस ने आरोपी बनाया है इस supplementary chargesheet में। पुलिस का ये कहना है कि राज कुंद्रा ने अपनी ये जो एप्लीकेशन है हॉट शॉट, इससे वीडियोस इस पे अपलोड करते थे और जब इस हॉट शॉट की रिपोर्टिंग हुई और इसको गूगल प्ले स्टोर और एप्पल प्ले स्टोर ने बंद कर दिया, इनको बैन कर दिया हॉट शॉट एप्लीकेशन को, तो उन्होंने बॉलीफेम नाम से एक अलग ये बनाया, एक अलग ऐप बनाया जिस पे ये पॉर्न वीडियोस बना के डालते थे और उनका ये कारोबार चल रहा था। पुलिस की chargesheet में पुलिस ने 43 गवाह बनाए हैं, जिसमें से पाँच गवाहों के बयान 164 सीआरपीसी में दर्ज कराए गए हैं। आपको बता दूं, एक सौ चौंसठ सीआरपीसी का जो बयान होता है वो मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज करवाया जाता है और इन बयानों को झुठलाना बहुत ही मुश्किल है। 43 गवाहों में एक नाम है शिल्पा शेट्टी का। तो क्या शिल्पा शेट्टी अपनी पति के खिलाफ कोर्ट में आके गवाही देंगी और पुलिस के वर्सन पे टिके रहेंगी? पुलिस ने के सामने उन्होंने जो स्टेटमेंट दिए हैं जिससे उनके पति पे आरोप बनता है, तो क्या शिल्पा शेट्टी टिकी रहेंगी? ये तो आगे हम देखेंगे। तो आज हम देखते हैं कि राज कुंद्रा पर Mumbai Police ने कौन-कौन से आरोप लगाए हैं। सबसे पहला आरोप उन्होंने लगाया है अंडर सेक्शन 354C, आईपीसी। तीन सौ चौवन सी आईपीसी वॉयरिज्म की धारा है। किसी महिला के प्राइवेट स्पेस में अगर आप स्नीकिंग करते हैं, उसके ताक झाँक करते हैं, उसकी धारा है। इस दूसरा आरोप है उन पे अंडर सेक्शन 292 आईपीसी, 292 आईपीसी किसी भी प्रकार के ऑब्सीन मटेरियल के सेल को निषिद्ध करती है। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करते हुए पाया जाता है तो पहले अगर ऑफेंस है, उसका पहला ऑफेंस है तो दो साल की सज़ा और दो हज़ार रुपये तक का जुर्माना से दंडित किया जा सकता है, परंतु वो बाज नहीं आता और दूसरी बार करता है, सब्सिक्वेंट अगर कन्विक्शन होती है तो पाँच साल की सज़ा और पाँच हज़ार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया जा सकता है। अगली धारा जो इस आरोप पत्र में लगाया गया है राज कुंद्रा और बाकी तीन के खिलाफ, वो है 293 आईपीसी। 293 आईपीसी क्या कहती है? 293 आईपीसी कहती है कि sale and distribution of obscene material to young people. यहाँ पे कम उम्र के लोगों को इस तरह की मादक और उत्तेजक चीज़ों के विक्रय को निषिद्ध करती है ये धारा, और उन पर ये लगाया गया है। और यहाँ पे कम उम्र जो है वो 20 साल से कम के व्यक्ति को कहा गया है। तो राज कुंद्रा चूँकि ये स्ट्रीमिंग कर रहे थे और उसमें कई नौजवान लोग भी उसको देख रहे थे, कई उन 18-19 साल के, 20 साल के बच्चे भी उसे देख रहे थे, इसलिए ये धारा उन पर लगाई गई है। और इसमें क्या है कि इसमें अगर कन्विक्शन होता है तो पहले कन्विक्शन में तीन साल की सज़ा और दो हज़ार रुपये तक के अर्थदंड से दंडित किया जा सकता है। और अगर ये ऑफेंस वो रिपीट करते हैं, बाद में भी करते हैं, तो सात साल की सज़ा और पाँच हज़ार रुपये तक के जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। राज कुंद्रा पर धोखाधड़ी की भी धारा लगाई गई है, क्योंकि राज कुंद्रा पे यह आरोप है कि वो स्ट्रगलिंग एक्टर एक्ट्रेसेस को झांसा देकर, उनको प्रलोभन देकर, उनको इंड्यूस करते थे कि वो पॉर्न फिल्मों में काम करे। कई बार दबाव और प्रभाव का भी इस्तेमाल वो करते थे, ऐसा आरोप पत्र में विचरित किया गया है। तो इसलिए उन पे 420 आईपीसी की भी धारा लगाई गई है, जिसमें सात साल तक की सज़ा हो सकती है। राज कुंद्रा पर IT act की धारा 67 और 67 ए के भी आरोप पुलिस ने लगाए हैं। 67 IT act की धारा 67 कहती है कि पनिशमेंट फॉर पब्लिशिंग और transmitting obscene material in electronic form. तो राज कुंद्रा अपने ओटीटी प्लेटफॉर्म पे पहले हॉट शॉट और बाद में बॉलीफेम के नाम से ये pornography को स्ट्रीम कर रहे थे, इसलिए उन पे ये धारा लगाई गई है। इन धारा में आरोप पत्र प्रस्तुत किया गया है। कितनी सज़ा हो सकती है इसमें? अगर पहले आ, पहला कन्विक्शन होता है तो उसमें तीन साल तक की सज़ा और पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। परंतु अगर दूसरी बार कन्विक्शन होती है, यही अपराध आदमी दूसरी बार करता है और उसको कन्विक्शन होती है, तो ये सज़ा बढ़ के पाँच साल हो सकती है और दस लाख रुपए तक के जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। वहीं IT act की धारा 67 ए ये कहती है कि पनिशमेंट फॉर पब्लिशिंग और ट्रांसमिटिंग of material containing sexually explicit act. अब दो हो गए, पहले आपने देखा कि punishment for transmitting and publishing obscene material, और दूसरा है 67 ए कहती है, ये थोड़ा सा आगे बढ़ जाती है, ये कहती है कि ऐसा मटेरियल आप पब्लिश कर रहे हैं, ट्रांसमिट कर रहे हैं जिसमें सेक्सुअली एक्सप्लिसिट एक्ट दिखाया जा रहा है, सीधा सीधा pornography ये बना रहे थे, तो उन पर ये धारा लगाई गई है। इसमें क्या हो सकता है, इसमें इनको पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है और दस लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है, जैसा मैंने कहा कि पहले कन्विक्शन में, और दूसरे कन्विक्शन अगर में अगर इसी आरोप को करते हुए दूसरी बार दोषी साबित होते हैं तो सात साल तक की सज़ा और दस लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। राज कुंद्रा पर indecent representation of women act की धारा टू जी तीन चार पाँच और सात में भी आरोप पत्र दाखिल किया गया है, आरोप पत्र प्रस्तुत किया गया है। तो राज कुंद्रा की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं। हमारे देश में pornography से रिलेटेड क्या कानून है उस पर मैंने वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। हमारे देश में अगर आपके पास कोई pornography मटेरियल आ जाती है, अगर वो चाइल्ड pornography नहीं है और आप उसको देखते हैं तो वो अपराध नहीं है, परंतु अगर चाइल्ड pornography है तो उसको देखना भी अपराध है, उसको स्टोर करना भी अपराध है। और अगर किसी भी प्रकार के pornography मटेरियल को आप शेयर करते हैं किसी भी माध्यम से, व्हाट्सएप से या उसके पम्पलेट छपवा के या उसको टेलीग्राम पे शेयर करते हैं, तो शेयर करना तो जुर्म है। लेकिन यदि आप अपने प्राइवेट स्पेस में पॉर्न देख रहे हैं बशर्ते कि वो चाइल्ड pornography ना हो, तो वो अपराध नहीं है। तो मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you very much.